हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे चैनल बाईसा किचन हिंदी में। और फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही बढ़िया रेसिपी, यानी कि मसाला मशरूम। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखना है। वीडियो अच्छा लगे वीडियो लाइक कर लें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, घंटी बटन आप ज़रूर दबा दें फ्रेंड्स अगली नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा करते नहीं है बोर और मसाला mashrumrecipe को बनाना करते हैं स्टार्ट। तो मशरूम तो आपको पता है किस तरह की होती है मार्केट में। तो ये देखिए यहाँ पे इस तरह से मशरूम होता है, काफ़ी लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं। और ये मशरूम पैकेट में मिलता है। तो यहाँ पे मैं लाई थी इसके इस तरह के दो पैकेट, एक पैकेट मैंने खोल लिया है और दूसरा पैकेट मैं आपके सामने खोल रही हूँ। तो जैसा कि आपको दिख रहा है इसके ऊपर जो ये काली काली सी चीज़ें लगी हुई है, ये है मिट्टी। तो ये मिट्टी में ही उगती है, तो इस पर थोड़ी सी मिट्टी लगी हुई रहती है। तो आप जब भी इसको वॉश करते हैं तो साबुत ही वॉश करें, कटिंग करके वॉश ना करें। यहाँ पे साथ ही मैंने गैस पे पानी गर्म करने चढ़ा दिया है। गैस की फ्लेम हाई रखनी है, पानी अच्छे से बॉईल करना है। और यहाँ पे देखिए साथ ही मैंने मशरूम को बिल्कुल साफ पानी से अच्छे से हाथ से रब करते हुए धो लिया है। और जो उसका पीछे का डंठल होता है जो ज़मीन में लगता है, इसे आप ज़रूर कटिंग कर लें। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से इसके जो पीछे के डंठल हैं सारे, उनको हम चाकू से कटिंग कर लेंगे। और ये देखिए मैंने कटिंग करके साइड में कर लिए हैं, पीछे के डंठल निकाल लिए हैं इस तरह के। तो आप इस तरह से कटिंग कर लें अगर इस रेसिपी को आप बनाते हैं तो मशरूम को। तो यहाँ पे अभी इसका ज़्यादा कुछ काम नहीं है मशरूम का, क्योंकि हम बना रहे हैं मसाला मशरूम। तो सबसे पहले हम इसकी ग्रेवी, इसका मसाला तैयार कर लेंगे, क्योंकि ये वैसे भी काफ़ी जल्दी गल जाती है। तो अभी इसको हमको रखना है साइड के अंदर और गर्म पानी का यूज़ भी हम बाद में ही करेंगे। तो यहाँ पे देखिए गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल ऐड किया है। तेल गर्म हो चुका है। जीरा ऐड कर देंगे हाफ टेबल स्पून और जीरे में लगने देंगे हल्का सा तड़का, ताकि जीरा हमारा थोड़ा सा गोल्डन कलर ले ले। तो यहाँ पे देखिए गोल्डन कलर आ चुका है। अभी इसमें ऐड करेंगे हम ये बड़ी इलायची का मुंह इस तरह से खोल दिया है और इलायची का मुंह खोलने के बाद में इसमें ऐड कर देंगे दो दालचीनी के टुकड़े, आधा इंची वो भी ऐड किए हैं, दो लौंग ऐड करी है मैंने यहाँ पे इसके अंदर। साथ ही इसमें ऐड करेंगे साथ ही इसमें ऐड करेंगे हम यहाँ पे चक्रवर्ती फूल के कुछ टुकड़े और यहाँ पे ऐड कर दिए चार से पाँच काली मिर्ची। काली मिर्ची ऐड करने के बाद दो तेज पत्ते ऐड करेंगे और खड़े मसालों को हल्का सा तेल में भून लेंगे। तो यहाँ पे तेल में जब भूनते हैं इस खड़े मसालों को तो बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है, बहुत अच्छा सब्जी में कलर आता है, बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। तो मसालेदार सब्जी में खड़े मसालों का यूज़ करना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पे देखिए खड़े मसाले भी हमारे करीब करीब पक चुके हैं और यहाँ पे खड़े मसाले होने के बाद में लहसुन का एक पेस्ट बना के रखा था हमने हाफ कटोरी, वो ऐड कर दिया है। लहसुन का पेस्ट बहुत ही आप कूट भी सकते हैं, मगर बिल्कुल बारीक होना चाहिए, क्योंकि मसालेदार सब्जी के अंदर जब ग्रेवी वाली सब्जी बनाते हैं तो मसाले हमेशा इसी तरह से होने चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा मसाले को थिकनेस देने के लिए मैंने बारीक प्याज भी कटिंग करके रखा है। तो दो प्याज लिए थे बारीक कटिंग किए हुए, वो भी इसमें ऐड कर दिए हैं।
प्याज को भी हल्का सा इसमें भून लेते हैं, मिला लेते हैं। साथ ही इसमें हम प्याज का पेस्ट भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रहे हैं मसालेदार, तो यहाँ पे थोड़ा सा मसाला हम ज़्यादा ले रहे हैं, लहसुन प्याज का पेस्ट ज़्यादा ले रहे हैं। अगर आप लहसुन प्याज कम खाते हैं तो आप इसे कम ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए बार मिला लेते हैं, चला लेते हैं पाँच से सात मिनट तक, हल्का गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए जब तक। मिर्ची ऐड कर दिए बारीक कटी हुई और एक बार और चला लेते हैं, अच्छे से मिला लेते हैं। साथ ही ऐड करेंगे टमाटर की प्यूरी। तो टमाटर की प्यूरी मैंने मिक्सी में पहले से ही बना के तैयार कर ली थी। तीन टमाटर लिए थे मैंने मीडियम साइज़ के, तो इसको भी मिला लेते हैं, चला लेते हैं अच्छे से। और यहाँ पे देखिए हल्की सी इसमें बबल्स आने लगे हैं, तो हमारे टमाटर करीब करीब पक चुके हैं। तो अभी यहाँ ऐड करेंगे मसाले। हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर ऐड किया है मैंने। साथ ही ऐड करेंगे इसमें हम बारीक पिसा हुआ धनिया पाउडर एक बड़ा चम्मच, और यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड कर दिया तो साथ ही ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आप लाल मिर्ची कम खाते हैं तो कम ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे अभी इसको मिला लेते हैं। नमक मैंने ऐड नहीं किया है अभी, एक बार इसको हल्दी को अच्छा सा पका लेते हैं, उसके बाद इसमें हम नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हल्दी करीब करीब पक चुकी है और बबल्स भी आ रहे हैं बढ़िया से। तो मसाले को आपको कंटिन्यू चलाना है इस तरह से मिलाते हुए। तो यहाँ पे देखिए मिलाते हुए मुझे पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अभी हम इसके अंदर ऐड करेंगे नमक। तो नमक ले रहे हैं हम यहाँ पे एक छोटा चम्मच, आप ले सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा आप नमक खाते हैं। तो नमक को भी मिला लिया है अच्छे से। तो मिलाने के बाद में अभी हमें यहाँ पे इस मसाले के अंदर थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। तो पानी ऐड कर रहे हैं आधा गिलास। पानी ऐड करने के बाद में इसको वापस से मिला लेते हैं चारों तरफ से अच्छे से चलाने के बाद में इसको ढक्कन लगा के रख देंगे करीब हम पाँच मिनट के लिए, बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन हमने पाँच मसाला होता है तब तक हम मशरूम को गर्म पानी में धो लेते हैं। और मशरूम को हमेशा आप जब भी धोते हैं तो साबुत ही धोएं, कटिंग करके बिल्कुल ना धोएं। अगर आप कटिंग करके धोएंगे तो इसमें बहुत ही अजीब सी स्मेल आने लग जाती है। तो आप हमेशा मशरूम बनाते हैं तो ये ध्यान रखें, पहले इसको ठंडे पानी से धोएं, फिर इसको आप गर्म पानी से धोएं। और जब आपको सब्जी मसाले में डालने हो तब इसको हाथों हाथ ही कटिंग करना होता है। तो यहाँ पे देखिए गर्म पानी में मैंने दो मिनट इस तरह से छोड़ दिया है और इस तरह से दो दो पीस के अंदर कटिंग कर ली है। मशरूम की एक खासियत होती है कि मशरूम कितना भी बड़ा हो मगर आप जब भी इसको पकाते हैं सब्जी में तो इसका साइज़ जो होता है अपने आप छोटा हो जाता है। तो बिल्कुल छोटे पीस में कभी भी मशरूम कटिंग ना करें। इसी तरह से डबल पीस में, मोटे मोटे पीस में इसको कटिंग कर लें। और यहाँ पे कटिंग करने के बाद में आप ज़्यादा देर इसको रखें ना और इसको आप डायरेक्ट ही मसाले में ऐड कर दें। तो यहाँ ढक्कन हटा लेते हैं। ग्रेवी के अंदर भी तेल सेपरेट हो चुका है, मसाले बिल्कुल पक चुके हैं। तो यहाँ ऐड कर देंगे मशरूम से पहले हम एक कटोरी मलाई, क्योंकि मसाला मसाले वाली मशरूम बना रहे हैं तो मसाले में थोड़ा टेस्ट ज़्यादा होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने मलाई ऐड कर दी है। आप इसकी जगह दही का यूज़ भी कर सकते हैं, मगर यहाँ मलाई से बहुत अच्छा स्वाद आएगा। यहाँ पे ऐड कर देते हैं इसके अंदर मशरूम। मशरूम ऐड करने के बाद में इसको मसाले में अच्छे से मिलाना है, चलाना है हमें कंटिन्यू।
तो इसको आप थोड़ा सा चला लें, उसके बाद में आप इसमें पानी ऐड कर दें। तो पानी आप देखिए आपकी ग्रेवी के अकॉर्डिंग ही ऐड करें। मैंने यहाँ पे इसके अंदर अभी आधा गिलास पानी ऐड करा है, तो आधा गिलास मेरे को लगता है इसमें और ऐड होगा। तो यहाँ पे टोटल मैंने एक गिलास पानी ऐड कर दिया है इसके अंदर। और अभी इसको यहाँ पे इसी तरह से ढक्कन लगा के रख देंगे हम पाँच से सात मिनट के लिए। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटा लेते हैं एक बार हम। और देखिए जो हमने पानी इसमें ऐड किया था वो आधे से कम रह चुका है। तो एक बार मिला के सब्जी को चेक कर लेते हैं, ग्रेवी, पानी और मशरूम का कैसा तालमेल है। तो देखिए बिल्कुल बराबर बैठ रहा है, एकदम ग्रेवी भी फर्स्ट क्लास दिख रही है, मशरूम भी फर्स्ट क्लास दिख रहे हैं और मेरे को तो देखते खाने का मन कर रहा है। तो देखिए इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई करें घर पे। तो यहाँ पे लास्ट में ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सब्ज़ी बनने के बाद में थोड़ी सी हींग ऐड कर दें और कसूरी मेथी को इस तरह से हाथ से रब करते हुए इसमें ऐड करें। कसूरी मेथी की सब्ज़ी में बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है, उनके दूर दूर तक खुशबू पता चल जाती है कहीं पे सब्ज़ी बन रही है, बहुत ही बढ़िया। तो देखिए कसूरी मेथी ऐड करने के बाद इस तरह से आप थोड़ा सा धनिया पत्ती ऐड कर दें और धनिया पत्ती ऐड करने के बाद करीब करीब हमारी जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल बन के तैयार है। सब्ज़ी बनने के बाद ही कसूरी मेथी, हींग और धनिया ऐड करते हैं, कभी भी इसको बीच में ऐड नहीं करते हैं मसाले वाली सब्ज़ी में। तो यहाँ पे देखिए बन के तैयार है Mashrum Masala Recipe हमारी। तो एक बार इस पर हम थोड़ा सा ढक्कन लगा देते हैं ताकि मसालों की थोड़ी खुशबू अंदर और हो जाए। ढक्कन लगा देंगे ओनली फॉर वन मिनट के लिए। और गैस की फ्लेम जो है बिल्कुल आपको मीडियम लो फ्लेम पे रखनी है। वन मिनट हो चुका है, ढक्कन हटा लेते हैं। कसूरी मेथी, हींग की भी खुशबू इसमें बढ़िया सी हो चुकी है। और ये जो हमारी रेसिपी है Mashrum Masala Recipe बनके तैयार है। गैस को कर देते हैं बंद और इसको हम सर्व करेंगे। तो आप देखिए इसका जो टेक्सचर है, कलर है और जो इसकी मसाले की ग्रेवी है बिल्कुल तालमेल रखती हुई है। बिल्कुल पानी अलग, मशरूम अलग है, मसाला अलग नहीं है। इसीलिए इसको हमने बनाया है, बताया है masala mashrumrecipe। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं आपसे अगले नेक्स्ट वीडियो रेसिपी में। Okay, tata, bye.